मुहमद इब्राहीम भी करनाटक से हमार साथ एक और कॉलर मौजूदें उनका रूख करते हैं इब्राहीम आप हमारी आवाज सुन पा रहे हैं? बिल्कुल बिल्कुल सुन दो मैं जी इब्राहीम बताएं क्या परिशानिय आपको हकीम साथ से बात कर सकते हैं आप? वाले असलाम अबराहिम साहब, फरमाईे क्या खिद्मत मेरे लायख, क्या सवाल है? बहुत बहुत शुक्रिया आज इदूलम्मिनीन है, जमा का दिन है, बहुत त्यारी है, आपसे बहुत जनुन से खायश थी, बात करना अज़ बात हो लेए, अल्मा का शुकर है जी इबराहिम भाई, बताई ये, अज़ित guerre है, मैं सकतर पे एक साल का हूँ, खतर साल जी हाँ, सपतर पे एक साल है मेरे उमर, मुझे क्या है थोड़ा पेशाश की जियादती हो रही है, थोड़ा शूगर हो गया है, जी उसमें पिशाब ज्यादा हो रहा है तो उसे क्या लेना चाहिए और उसके अलावा जी मैं गिजा में क्या इस्केमाल करूँ ठीक है, सलामत रहिए आप और अमीन, आमीन बहुत चलाने आपको काफी अच्छी सिहत दी और उस 71 साल के पाइदान पर हैं आप और मेरी दुआ है कि आप अपने छोटों पर शफकत करते रहें और सलामत रहें शुगर हो गई है तो एक दवा बड़ी अच्छी है आप लेकिए बहुत सारी दवा हैं शुगर की, जो दवा खाते हैं लेकिए एक दवा है जिसे कहते हैं जैतून का सिर्का और ये ती चार चमच आप रात में छुटे चाय के चमच रात में पानी में मिलाके, गिलास पानी मिलाके पी लिया करें और पैदल भी चला करें एक घंटा जरूर अगर आप में हिम्मत है और जितना खाना आप खाते हैं उससे आधा खाया करें जैनि अगर चार रोटी आपकी खुराक है तो दो रोटी खाया करें, दो रोटी दो घंटे बाद फिर खा लें तो तो थोड़ा खाना चाहिए शुगर के वरीज को ऐसी चावल और आलू से सक्त परे मीटी चीजों से सक्त परे संतरा खा सकते हैं आप और किन्यू आता है वो खा सकते हैं, अमरूद खा सकते हैं ये फ़ल आपके लिए काफी वफीद हैं और पैदल दूरू चला करिए आप ये अमल करेंगे तो आखरी सांस तक सेहत मन रह सकते हैं और डाइबटीज भी आपकी कंट्रोल हो सकती है स्रिस्टा शर्माभी हमार साथ में पर बात करने के लिए स्रिस्टा जी कैसी है आप बस ठीक हूँ जी बताएं क्या परिशनी है अकीन साथ से सवाल कर सकती है मेरे हस्टेशन निए नो उनको कान के नीचे न सूजित हो जाती है कभी अशलिप जाती है जा जान तीज बांड होते हैं बांड के ऊपर और कान के नीचे कभी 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 एक तरफ होती है कभी दूसरी तरफ होती है फिर आपने आप ठीक भी हो जाती है आपकी उमर कितनी है मेरे को नहीं होती है मेरे हस्वाइम को होती है अच्छा क्या उमर है मरीज की उनकी होगी को 69-70 अच्छा बहुत अच्छे अच्छा क्या काम करते हैं वो ठीक है जो देखिए आधा चम्मज मेथी सुवा आधा चम्मज शाम उन्हें पाउडर बना के खिलाया करिए मुझे अमीदे आपके पती की परिशानी ठीक होना मुम्किन है सपा हमारे साथ जमु कश्मीर सेफ ओन लाइन पर मौजद हमारी कॉलर सपा कैसी है आप बस अलहुंद लिल्ला जी बताएं क्या परिशानी आपको जी मेरे शाहर है वो डियाबेटिक पेशेंट है उसकी ना बाए साइड में बाजू पेर लेकिना अनकॉंश्यस रहता है उसमें ज्यानी नहीं है और कई ट्रेश्मेंट कराएं उसको कुछ फरक नहीं हो मसाज वगरा कराएं कुछ भी नहीं हुआ उसी के बारे में डॉक्टर साब से पूछना था यह क्या प्रॉबरी ठीक हो जाए कि नहीं सारे बोलती है शुगर से है उनका उनकी उमर बताएं आप मुझे 50 50 50 और कितने दिन से ही तकलीफ है और पैर में है या हाथ में है नहीं दो साल से पैर में है मतलब इस वक्त में उनको नहीं मसाज कर रही हूं अम्रत सर भी गए दहली भी गए कई फरक नहीं पड़ा सब भूते हैं डियाबिटी की वज़े से हैं जब तक कंट्र दोल में है शुगर तब भी फरक नहीं पड़ रहा इसको बिलकुल जहान ही नहीं लगती इसको पैर में ठंडे पर जाते हैं रात को ज्यादा दिन में भी ठंडे पर जाते हैं ठीक है ठीक है मैं समझ गया है जा देखिए डाइबिटी से इसका मर्ज का कोई तालुक नहीं ह और अगर ये दोनों पैरों में है या एक पैर में है एक ही बात है किसी की दोनों तरफ की रगें यानी नसें यानी नर्व हमारे कूलों से उपर जो डिस्क है जिसको सिलिप डिस्क भी कहते हैं जहां पर होता है वहां पर इनकी रगें दबी हुई हैं कमर में कमर के सब से न जिसकी वजह से खून जो तैजी से आना जाना चाहिए, मेरे तजर्बे में वह खून कत्रा कत्रा जाता जिसकी वजह से हमारा जिसम यह तो दर्द देता है, यह सुन होता है, यह गहर हसास हो जाता है, यह इतना एक्टिव नहीं रहता, यह दर्द शुरू होता है, यह खिचा उन सब लोगों के लिए जिन लोगों के कमर में तकलीफ है टांगों में तकलीफ है पिंडियों में खिछाओ है दर्द है या सुन हो जाते हैं पैर और कहीं भी किसी भी जोड़ में दर्द है तो एक बहुत अच्छा इलाज है देखिए, अलसी आप जानते हैं, अलसी लीजे, तकरिबन तीन सो ग्राम अलसी, और उसको हलका सा भूर लीजे, तीन सो ग्राम अलसी और सो ग्राम ग्राम ग्राश्ट सिया, यानि काला ग्राम असन जबान में कहते हैं, और यह बहुत महगा आता और बहुत नकली आता है, और यह सो ग्राम भी आपको सो डेल सो ग्राम भी हजार पंद्रा सो का मिलेगा देखके लिए ना जायके में बहुत कड़वा होता है इतना कड़वा कि मैंने कभी इतनी कड़वी दवा नहीं देखी युनानी दवा कि आपने एगर एक चिटकी अपनी जबान पर रख लिया तो इ 300 ग्राम अलसी हलका सा भून लें अलसी को और इसके साथ पौडर बना लें पौडर बनाकर एक ग्राम सुबा एक ग्राम दुपेर एक ग्राम शाम खाना देना शुरू करें और उनसे कहां जमीन में ना बैठें वेस्टन ट्वाइलेट का इस्तमाल करें अगर ऐसा करते हैं तो बहुत जल्द आपके खाविन का ठीक होना मुम्किन है वीना गुजरा से मारस अग्वा फिर से जुड़ गई है जी वीना जी बताएं आपकी क्या परिशानी है मेरी बेटेजी ये परिशानी है कि मेरे पाओं बहुत डुखते हैं मैंने ओपरेशन भी कराया है पर मेरे को वह रास नहीं आया बहुत पाओं डुखते है। और एक पाओं मेरी राइट वाल में तो सूजन आ जाती है बेटेजी आपकी उमर बताएं मेरी उमर 74 साल है 74 साल अच्छा दिखिए बहुत आप पर उपर वाले की महरवानी के आपको 74 साल में सेहत मन रखा और दूखिए हम और आप जैसे लोगों को आपरेशन नहीं कराना चाहिए इस उमर में आपरेशन 99.9% फाइदा नहीं करते जैसे आपने आपरेशन करा लेकिन फाइदा कुछ नहीं हुआ आप मुझे दो चार महीने दीजे दो महीने जाज़ जाज़ चार महीने और यह यह कोई है कि एक महीने दीजे एक नस्खा बता रहा हूँ वो आप शुरू करें देखिए छोटी हड छोटी हड लीजे 100 ग्राम धनिया 100 ग्राम मैथी 100 ग्राम और अलसी 100 ग्राम यह तो सब आपके किचन में मिल जाएंगे या बहुत आसानी से मिल जाएंगे एक ग्राम मैं अक्सर आजकल उसका परीचे कराता हूँ वो काफी महेंगा आता है और बहुत मुश्किल से मिलता है मिलता है तो नकली मिलता है तो उसकी पहचान ये है कि गौन छोटा-छोटा होता है जो भी गौन महिलाएं जानती है वो छोटा-छोटा होता है ये बड़ा-बड़ा होता है इसे गौन सियाह कहते है यानि काला गौन काला गौन आप लीजे और ये वैसे भूरा से रंका होता है जैसे कैसा बता हूँ लेकिन देखने में ब्राउन होता है और सबसे खास बात ये है कि ये इस कदर कड़वा होता है कि अगर आपने एक चुटकी जबान पर रख लें तो इतना कड़वा मुह हो जाएगा कि आपको कुछ ना कुछ फौरी तोर पर खाना पड़ेगा तो ये इसकी पहचान बता है तो ये नस्खा लिजै ओ जैसे मैंने फिर दोहरा देता हूँ धनिया और 100 ग्राम धनिया चोटी हड़ अलसी 100 ग्राम धनिया छोटी हड़ अलसी और 6 और दाई सिया, इन चारों चीज़ों को हम वजन यानी बराबर बराबर वजन में लेकर पाउडर बना है, एक ग्राम सुबा एक ग्राम शाम, खाने के बाद पानी से लें, दूस से लें, जूस से लें, जैसे आपको आसानी हो, अचा पांच छे दिन के बाद आपको फाइदा शुरू होगा, इतना याद रखना, आपको दर्द होता है, दर्द की दवा ले सकते हैं, इसके साथ भी ले सकते हैं, ऐलोपेटिक दवा ले सकते हैं, एक महीने में अगर आपको 20-30% फाइदा हो, तो फिर आप इसको 2-4 महीने भी इलाज कर सकते हैं, एक मही लिजे रिद्वा है कि आपको उपर वाला स्थेहत्मन रखेगा जी मोहमाद शमीम कैसे आप वालीकूम उसलाब उम्र क्या है आपकी और परिशानी क्या है बताएं जी मैं ये पूछना जाता हूँ डॉक्टर साब से कि डाइबटीज को जर्से खतम करने कोई इलाज नहीं हो सकता है ठीक है अच्छा देखिए अभी बहुत से लोग दावा भी करने लगे हैं डाइबटीज जर्से खतम दावा करते हैं 100% लेकिन जितने भी लोगी दावा करते हैं सब जूटे हैं देखिए डाइबटीज को ना तो जर्से खतम कर सकते हैं और ना इसका मुस्तकिल अभी कोई लाज है फिलहाल अभी तक आज की तारीख तक डाइबटीज को कंट्रोल रखा जाता है और वो आप जो दावा काते हैं वो दावा लगाता रखाएं जिससे आपकी डाइबटीज कंट्रोल रहती है एक दावा मैं बता सकता हूँ आपको कि जिससे आप को डाइबटीज या डाइबटीज की जो दवा आप खाते हैं उससे नकसानात ना हो और आपकी किड्नी परफेक्ट रहे है लीवर परफेक्ट रहे है पेट बिल्गू ठीक रहे है और डाइबटीज भी कंट्रोल वो करती है 20-30 चालिस परसेंट तक डाइबटीज कंट्रोल करती है और वो है आप सुना होगा के सिरके आते हैं बहुत तरह के सिरके आते हैं लेकि जैतून का सिरका ना टीन चार चमज पानी में मिला करें एक ग्लास पानी में टी स्पोन तीन या चार पानी मिला करें एक या दो टाइम सुबा और शाम और इससे आप हमेशा हमेशा सेहत मन्द रह सकते हैं